Hey guys, welcome to Movies Connection. जहां आज मैंने देखी Netflix की upcoming rom com film the in between, जिसमें क्या अच्छा है और क्या बुरा डिटेल में बात करेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए अब बात करते हैं फिल्म की, जिसकी कहानी फोकस करती है टेसा पर, जो एक एक्सीडेंट में अपने प्यार स्काइलर को खो देती है, जिस हादसे को भूलने और ठीक होने के बीच उसे फील होता है कि स्काइलर उससे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है दूसरी दुनिया से एक अधूरे काम के चलते, जो क्या है और क्या ये सच है या नहीं, और जिसके चलते फिल्म में आगे क्या कुछ होता है, वही जानने के लिए आपको देखनी होगी Netflix की upcoming sci-fi romance drama film the in between, जिसका बेस्ट पार्ट ऑनेस्टली कहूँ तो जॉय किंग है, जिनकी परफॉर्मेंस नो डाउट काफी बढ़िया है। जो यूं तो मुझे दी किसिंग बूथ 1 2 3 तीनों में ही पसंद आई थी, पर जिस तरीके की एक्टिंग उन्होंने इस फिल्म में दी है, फिर चाहे इमोशनल एंगल में हो या रोमांटिक एंगल में, वो काफी बढ़िया है, लिटरली काफी बढ़िया। पर वहीं बात काइल एलन की करूँ तो उनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है, पर कैरेक्टर की प्रेजेंटेशन बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जिन सीन्स में उनका कैरेक्टर फैमिली प्रॉब्लम्स की बात करता है, जिसका इम्पैक्ट हम पर पड़ सकता था पर नहीं पड़ता। बाकी वापस आ जाऊँ जॉय किंग पर, तो उनके कैरेक्टर टीसा को लेकर की गई राइटिंग और प्रेजेंटेशन दोनों ही अच्छी है, खास करके डेवलपमेंट जो थ्रू आउट द फिल्म टेसा के कैरेक्टर की की गई है। बाकी रही बात साइड कैरेक्टर्स की, तो उन पर तो ये फिल्म ही ध्यान नहीं देती, जिनकी बात कर कर कोई मतलब नहीं बनता। पर हाँ, कहानी की बात करूँ तो कहानी नई नहीं है, जिसे हमने पहले भी कई फिल्मों में देखा है। पर हाँ, कहानी प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है प्रेजेंटेशन, क्योंकि फिल्म पास्ट और करंट टाइम दोनों को एक साथ दिखाती है, जिसके चलते फिल्म का रोमांस वाला एंगल, कैरेक्टर्स का मिलना, एक दूसरे को जानना और दोनों के बीच की केमिस्ट्री जिसे मैं एंजॉय कर रहा था, वो एक वक्त पर सीरियस फील होने लगा। रीजन अगेन दोनों ही टाइम को एक साथ दिखाना है, जो मेरी नजर में डायरेक्ट का लिया गया बेकार डिसीजन है, क्योंकि फर्स्ट हाफ को रोमांटिक लव एंगल में रहने देते और सेकंड को ड्रामा, इमोशनल और सुपर नेचुरल में। तो आई थिंक ये फिल्म ज्यादा इंपैक्टफुल फील होती, क्योंकि कुछ सीन सच में थ्रिलिंग और इमोशनल थे। बाकी फिल्म का डायरेक्शन अच्छा है, क्योंकि फिल्म करंट टाइम और पास्ट में जिस तरीके से स्विच होती है कैमरा स्टाइल में, वो देखने में अच्छा लगता है। तो वही लोकेशंस भी फिल्म की काफी खूबसूरत है और बीजीएम भी, खास करके टाइटल ट्रैक जो मुझे पसंद आया। बाकी वापस आ जाऊं वीक पॉइंट्स पर, तो वो है फिल्म की लेंथ, जो एक वक्त पर फील होती है, तो वहीं एंड में दिया गया मैसेज कुछ लोगों को समझ आएगा तो कुछ को बिल्कुल भी नहीं, तो वहीं कुछ को तो पसंद ही नहीं आने वाला। बाकी जैसा कि मैंने स्टार्ट में कहा था कि एक अधूरा काम जिसे पूरा करना है, उसे लेकर ये फिल्म काफी कुछ कर सकती थी, जो कि अगेन नहीं कर पाती, जिसके चलते फिल्म का एंड डिसअपॉइंटमेंट है। तो ओवरऑल मेरी नजर में The In Between एक अब अब average romance drama sci-fi film है, जिसे देखना नहीं देखना मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, जिसे Netflix पर हिंदी में भी रिलीज किया जाएगा 8 अप्रैल को। पर हाँ, आप इसे फैमिली के साथ नहीं देख सकते। फिल्म The In Between को मैं दूंगा 2.5 स्टार्स। तो फ्रेंड्स, ये था फिल्म The In Between को लेकर मेरा रिव्यू, जिसे अगर आपने पहले से ही देख लिया है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। और इसी के साथ खत्म होता है ये रिव्यू, जो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। See you in the next video, bye.